ओम नमाशिवाय वैशाख मास शुक्ल पक्ष सुक्रवार 12 तिथी दिन में 7 बज़ कर 50 मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चाद 23 तिथी प्रारंब हो जाएगी चंदरमा उत्तरा फालगुनी नक्षतर में दिन के 2 बज़े तक चलते रहेंगे तत पस्चाद हस्तिनी नक्षतर में प्रवेश कर जाएगे उत्रा फालगुनी नक्षत्र के जन्मे जातक सुन्दर, लोकप्री, दयालू, दानी, धहरवान और प्रसिद्धी पाने वाले होते हैं ऐसे जातक ब्यापारिक बुद्धी वाले, सही निर्णे देने वाले, गडित सही तेवं भासा आज में रूची रखने वाले, कुशागर बुद्धी के होते हैं ये सरल हिर्दय वाले, सुलजे मस्तिस्त वाले और उच अस्तर के लोगों से मित्रता रखने वाले भी होते हैं इनकी सामाजिक ख्याती अच्छी मिलती है और अपने पूरसार्थ से धन उपारजन करने में सफल रहते हैं यदि सहयोगी लगन रहा सूरी और बुद्ध की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन कन्या राशी में ही चलते रहेंगे मेश राशी वाले जातकों के मन में कई तरह के विचार चलते रहेंगे मन को किसी एक विशेर पर एकागर करने में दिक्कत होगी पारिवारिक सुख संतुष्टी में कमी महसूस करेंगे मा के स्वास्त के प्रती चिंता बनी रहेंगी चंद्रमा आपकी रासी से छट में चल रहेंगे काम रुक रुक कर होंगे और उत्साह की कमी का संकेत मिलता है नविन कार योजनाओं के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा हलाकि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा संतान संबंधी मामलों में अनुकुलता मिलेगी अध्यान अध्यापन में सहयोग बना रहेगा ब्यावसाई की योजनाओं को कार रूप में परिवर्कित करने के लिए मानसिक इस्थिर्ता की आवस्यक्ता होगी ब्रिश रासी वाले जातकों के बौधिक छमता और शारीरिक उर्जा में विकास होगा बुधि चातूरे से अपने ब्यावसाई गत्यविधियों में सफल रहेंगे और आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा अधूरे और रुके हुए कार संपन होंगे संतान संबंधी अनुकूलता और सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संभावित है पारिवारिक उर्देश्यों की पूर्टी होगी और खुशनुमा महावल बना रहेगा वयवायक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा साथ हैं स्वास संबंधी सावधानिया और अपने खर्चों को नियंतित करने की कोशिश करनी चाहिए मित्फुन राशी वाले जातकों की सकारात्मक कारी उर्जा बनी रहेगी और रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे घरेलू और नीजी निवेस के लिए आज की मानसिक्ता बनी रहेगी ब्यावसाय की योजनाओं के कई अवसर सामने आएंगे नई कारियोजनाओं के लिए भागीदारी लावदायक रहेगी, शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता हासिन होगी, बच्चों से संबंधित सुखत समाचार मिल सकता है, सासन सकता वो अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा, आपके आध्यात्मी कूर्जा आस्तर में बृध्ध और विकास की मानसिक्ता बनी रहेगी, संबंधित मामलों में आ रही अर्चनों के हल करने की प्रवित्ती का संकेत मिलता है, काम की अधिकता के साथ-साथ उर्जा आस्तर भी वहा रहेगा, सुख और भागे का मिला-जुला फल मिलता जाएगा, आथिक लाव बना रहेगा, रुकी हुई या नई कार्योजनाएं चालू होंगी। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, मगर संतान पक्ष से चिन्ता संभावित है। नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, मगर अपने कार्य छेतर से संभन्धित सावधानी बनाए रखे हैं। सिंग राशी वाले जातकों को धन संभन्धि मामलों और आर्थिक लाव के नए मार्ग के स्रीजन के प्रति मानसिक्ता बनी रहेगी। उत्साह और कारे छमता में व्रिधी होगी, कारे छेतर का प्रबंधन उचित धंक से होता रहेगा। नई कार्य और जिनावों के प्रतियापती सक्री सोच जारी रहेगी, मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव बना रहेगा। बच्चों और पारिवारिक मामलों में सुख और संतुष्टी मिलती रहेगी, विद्याथियों के लिए आज का दिन महनत वाला होगा। अपनी आंतरिक उर्जागा भरपूर इस्तेमाल रचनात्मक कारियों में करते जाएं। कन्या राशी वाले जातक उर्जावान महसूस करेंगे और स्वास संबंदी रचनात्मक प्रयासों के प्रतिमान सिक्ता बनी रहेगी। मगर व्यावसाई की वजनाओं में साज्यदारी सफलता दिलाएगी, मित्रों और सहयोगियों से भी लाव संभावित है। बड़े निवेश के लिए आज का दीन अनकूल है, किसी समारों हमें जाने का मौका मिलेगा। शिक्षा प्रफ्द्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी। वैवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा। निजी सम्बंद प्रगाड होंगे और स्वास्त सम्बंदी आवसक सावधानी बनाई रखें। तुला रासिवले जातकों के आर्थिक मामलों में ब्याय की इस्थिती अंचाहे यात्रा और अपने घर ग्रिहस्ती पर खर्च की प्रवरित्ती बनी रहेगी। और यदा-कदा मन में नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाव संभावित है। स्वास्त सम्बंदी मामलों में ध्यान देना चाहिए। मगर सासन सब्ता बहलिकारियों का सहयोग बना रहेगा। आर्थिक लाभ मेहनत के अनुसार मिलता जाएगा। मगर ब्याय भी संभावित है। ब्यावसाई की वजनाव में विवाद या रुकावट को टालना होगा। संतान वा सिक्षा प्रत्योगिता में अनुकूलता बनी रहेगी। पारिवारिक महावल चिंता ग्रस्त महसूस हो सकता है। ब्रिश्चिक राशी वाले जातकों की आय संभंधी आवस्चक संसाधनों की बृद्धी में और संतान संभंधी समस्याओं के हल निकालने की प्रवरित्ती बनी रहेगी। अपने आप में उर्जा अवान महसूस करेंगे और अध्याप में क्रेरणा का योगदान मिलेगा। आपके रहन साहन, खान पान और जीवन अस्तर में सुधार और घर परिवार के माहौल पर ध्यान आकर्सित होगा। व्यावसाई की योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी, आठिक लाफ सामान रहेगा। अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा, रचनात्मक प्रयास जारी रखें। बच्चों के मामले में व्याई की स्थिति अभी बनी रहेगी। धनुराशी वाले जातकों की कारे छेदर को सुचारू ढंक से चलाने की प्रवरित्ती वह नई कारी योजनाओं के विस्तार की मानसिक्ता बनी रहेगी। पिता के प्रतिसहयोगी रवया और उनके प्रतिचिंता का संकेत मिलता है। साथी साथ अपने स्वास्त पर ध्यान दें और वाहन सावधानी से चलाएं। ध्यावसाई की वजनाओं की जटिलता आप अपने बुद्धि कोशल और मेहनत के बल पर सुल जाने में सफल रहेंगे। दिमागी रूप से ब्लगरता बनी रहेगी। फिर प्रतिकुल माहल को अपने अनुसार करते जाएंगे। सहयोगीयों से वाद विवाद संभावित है। आय संबंदी मामलों में सहयोग यारी रहेगा। अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होँगे। मकरवराशी के जातकों के उर्जा, अस्तर और आत्विश्वास में विद्धी होगी। आपका मन धर्म छेतर के प्रति जादा केंदित रहेगा। धार्मिक भावना बलवती होगी। कार योजनाओं की जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। आत्रिक लाग सामान रहेगा। नई योजनाओं में निवेस और साजेदारी का योग बना हुआ है। सम्मंदित मामलों में उचित दिशा निर्देस मिलता रहेगा। वाहन और सुक्स विधाओं से सम्मंदित वस्तूओं में भी दिधी होगी। विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है। मगर अध्यान ध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी। अनावसक किसी से उलजना उचित नहीं होगा। और देव दर्शन के योग बनते हैं। उतार चड़ाव का संकेत मिलता है। यातरा संभावित है। वहां धीमे चलाएं और सावधानी बनाए रखें। मिध्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा। अध्यान अध्यापन में सफलता संभावित है। प्रयास जारी रखें। मीन रासी वाले जातकों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा। मगर कारी और जिनाव में चल रही मंदी को सुधारने की आवसकता है। आथिक लाव के लिए सहयोग बना हुआ है। साथक पहल करने की आवसकता होगी। पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर अमल करें। लाव मिलेगा। साथ ही स्वास्त संभंदी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए। साजेदारी के मामले आज के लिए अनकूल रहेंगे। नीजी संभंद प्रगार होंगे। शिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास करना पड़ेगा। बच्चों से संभंदी मामलों में चिंता बनी रहेगी। और वयवाहिक प्रयास सफल होंगे। आज के लिए वसितना ही। कल फिर मिलेंगे। ओम नमाशिवाय।